तो आज का वीडियो बहुत सारे लोगों के लिए इंपॉर्डेंट है खासकर बिगनर्स के लिए मैं आज कोई भी अगर ऑप्शन टेडिंग में इंट्रस्टेड है तो उसे सबसे पहले सबसे करता हूं यार कि आप एक मिनिट के लिए दिमाग से निकाल दो कि मुझे अभी आते ही इसके अंदर से बहुत सारा पैसा बनाना है आप पहले आके सीखने आयों तो हम पहले कुछ सेफर स्ट्राटेजी को समझेंगे लास्ट वीडियो में हमने रेंज निकालना समझा तो अगर हम यह पता लग गया कि रेंज के अंदर मार्केट रहने वाला तो होगा क्य है यह घूमता हुआ आपको दिखता है हमने जैसे लास्ट वीडियो में बोला कि अगर मार्केट 18,400 और 17,600 के अंदर रहता है तो हम पैसा बना सकते हैं कैसे पैसा बना सकते हैं आपको समझना पड़ेगा 18,000 एड दमनी हो गया ठीक है यह ATM option हो गया मार्केट 18,400 जाएगी उपर की तरफ तो कॉल के लिए वह आउट अफ दमनी ऑप्शन हो गया और अगर मार्केट तूटती है जहां तक तूटी नहीं है भी 17,600 पे तो पुट के लिए यह बी आउट अफ दमनी ऑप्शन हो गया वहां पे C और इधर पी भी लिग दिए तो है खासकर आउट अफ दमनी के तो यह आउट अफ दमनी पहले तो आइस क्यूब की तरह अपनी वैल्यू लूस करेगा पट एक्सपारी पे यह अल्मोस्ट जीरो हो जाएगा अल्मोस्ट के बोलते हैं क्योंकि 0.5 पैसा रह जाता है आपका तो जीरो ही हो गया खतम हो गया था वह पांच पैसा रहे खतम हो गया अब यह खतम हो गया और यह भी खतम हो जाएगा यह भी जीरो हो जाएगा सो हमारा कंसेप्ट क्या है हमारा कंसेप्ट है कि अगर आप बाय करते तो आपका पैसा जीरो हो जाता है बट सेलर को पैसा मिलेगा देखो जो आप्शन ट्रे तो रेरली होता है, इसलिए 75% time seller ही पैसा बना रहा होता market में, seller के पास एक added advantage क्या है, कि out of the money के option तो वैसे भी time value लूज करेंगे, क्योंकि उनके अंदर intrinsic value ही नहीं, वो हमने फिर्स वीडियो में cover किया, इसमें एक important concept होता है, out of the money जब आप काम करते हो ना, सबसे main काम यह होता है कि market को आपको loss में डालने के लिए, सबसे पहले जो आपका direction नहीं है, उसमें move करना पड़ेगा, आप सोच रहों कि 18,400 तक पहले को market को पहुशना पड़ेगा, उसके उपर जाएगा, फिर आपका loss कहीं start होना शुरू होगा, तो market को आपको loss में डालने के लिए, बहुत मैनत करनी पड़ेगी, या तो उसको सबसे पहले तूटना पड़ेगा, तोड़ा बहुत तूटा तो उसमें आपको कोई फरक ही नहीं पड़ा, क्यूंकि आपने out of the money काम किया, जब बहुत ज़्यादा तूटेगा या बहुत ज़्यादा बड़ेगा, तभी आपका loss महाँ पर आने की chances आती है, बट अगर market move नहीं करेगी, तो बस एक चीज़ को ध्यान रखना, कि time के सास्तत आपके premium erode हो रही है, और देखो, आपकी direction में move नहीं आया, तो तो नुक्सान तह है, ज़्यादा है, कम है, वो तो ठीक है, out of the money option है, तो उसके अंदर सिफ time value है, इसलिए जैसे आनंद ने बोला, इन्द मनी होता, तो आपका एकदम से premium erode होता हूँ, आपको बहुत ज़्यादा देखता, क्योंकि होगा क्या, out of the money की चीज़ पहले ही सस्ती होगी, out of the money पर 100 की है, तो आपको out of the money में 20 उरुपे की देखेगी, अगर वो नॉन डिरेक्शन में भी जाता थोड़ा 15 की हो जाएगी, बट कम तो होई रही है, यह आपको समझना है, अब क्योंकि वो कम हो रही है, अब हम पॉइंट पर आते हैं, हमारा पॉइंट क्या है, अगर माल लो यह 20 उरुपे की चीज़ है, यह 20 उरुपे की चीज़ है, यह हमें, मतलब आज हमारी जो कैलकुलेशन्स हैं, वो यह कहती हैं, कि विदन वीक यह 0 हो जाएगा, तो सेलर यह 20 उरुपे कमाने वाला है, अगर निफ्टी का एक लोट, एक्जामपल के लिए 50 उरुपे का है, तो 50 इंटू 20 हजार रुपे आने वाला एक लोट पे, अब आप कितने लोट पे ट्रेड करते हो, टोटली अप टू यू, एक्जामपल के लिए कोई 50 लोट पे करता है, कोई 100 लोट पे करता है, कोई 1000 लोट पे भी करता है, तो अगर आप इंटू 100 कर दें, स्ट्रेंगल बनाना, और हम स्ट्रेंगल को शॉट कर रहे हैं, अब स्ट्रेंगल को भाई भी कर सकते हो, अब स्ट्रेंगल को शॉट भी कर सकते हो, अब लॉंग अप करते हो, वो बिल्कुल अलग चीज है, उसका भी वक्त आता है, बढ़ वो अभी नहीं है फिलाल के लिए तो अभी आप क्या करोगे आप शॉट करोगे strangle को बट इसके अंदर आपका capital ज्यादा लगेगा तो अभी मैं आपको एक better strategy दिने वाला हूँ जिसके अंदर आपका ROI जादा होगा आपकी return on investment जादा होगी और उसमें आपका जो loss है वो भी protect हो जाएगा तो आई अब उस strategy को समझते हैं सीखते हैं अभी तक मैं आपके लिए तोड़ से point conclude कर जाता हूँ यहाँ पे अभी हम लोग बात कर रहे है weekly expiry क्योंकि हमने last video में जो range निकाली ते वो weekly expiry की निका लिए second market sideways इसलिए हम यहाँ पे बात कर रहे है sell करने की third हम यहाँ पे बात कर रहे है sell करने की out of the money जाके call को और out of the money जाके put को पर उसमें कुछ अभी additional point है जो पुछ कर आपके लिए add करने वाला है, let's go, all right, so, अब हम आपे continue करते हैं, एक आपको चीज क्या समझनी है, कि जब आप trade कर रहे हो, तो आप कौन सी expiry में trade कर रहे हो, यह point मैंने पहले clear किया था, बट यह बहुत important point है, मैं आपको अभी just दिखाऊंगा, so, अभी हम पहले बात करते हैं, strangle की, just a second, okay, so, this is short strangle, अभी हम sensible पर आगए है, अगर आपको इसे use करना, तो link description को में बोक्स में मिल जाएगा, so, basically, strategy builder software है, तो अभी strangle के अंदर क्या होता है, कि हम सेल कर देते हैं, माल लीजे, अभी CM expiry का, जो हमारी current expiry है, मैं आप expiry change कर सकते हैं, so, अभी हमने बात करी दी, कि market example के लिए 17,600 जो है, वहां तक नहीं जाएगी, और 18,400 नहीं जाएगी, अब आप कहेंगे, अपर तो premium कुछ है ही नहीं, 11 रुपे, 4 रुपे रह गया, ठीक है, तो आज मैं तो इसे Sunday को record कर रहा हूं, तो आपको last day का rate दिख रहा होगा, पर अगर आप इसे समझेंगे भी, तो यहां पर, जो max profit है, 0.74% रह गया, साफी जाद हम discuss कर सकते हैं, out of the money options है, इसे हम आगी के लिए भी छोड़ सकते हैं, ठीक है, फिर भी बता देता हूं, एक price आपको 38 का दिख रहा है, एक 18 का दिख रहा है, ठीक है, आपको यहां पर थोड़ा सा difference है, क्योंकि, यह निफ्टी के according calculate हो रहा है, बट मानलीच यह 18,000 पर ही निफ्टी होती, बर यह होता आपका example 35 का, और यह होता आपका 20 उर्वे का, तो यह ऐसा क्यों है कि यह जादा है, कभी-कभी आपको देखेगा, कि same distance के बीच में है, बट आपको एक option बहुत जादा देखता है, तो अगर आप लोग demand करेंगे, तो हम इसके उपर video बनाएंगे, ठीक है, यह demand तो ही से, I am very sure, आप फिर भी comment करके, पुशकर को खुश कर देजिए, इसको पता चल जाए कि actually आप चाहते हो, तो हम इस पर video बनाएंगे, और वो actually बहुत interesting concept है, हमने वैसे उसको cover किया है एक video में, बट फिर भी, अगर यह cover करेंगे, आपको और मजा आएगा, और वो concept आपको जानना बहुत important होता है, options में काम करने के लिए, माइन को clear करने के लिए, वरना doubt हमेशा रहे जाएगा, ठीक है, अभी हम strategy भी चलते हैं, अगर आप यहाँ पर देखोगे, अभी अगर आप सिर्फ एक leg बेच रहे थे, तो आपका तक्रीबन fund needed था, 82,000, आपने दोनों leg भी बेच दिये, तो आपका fund needed एक लाख रुपए है, ठीक है, अभी एक लाख रुपए का margin आपसे आपका broker मंगेगा, अगर आप सिर्फ एक lot बेचने जाएंगे, जिसमें आप सिर्फ 28, यह हमने बस expiry change करी है, तो अभी हम current T expiry पर आ रहे हैं, ठीक है, तो again, fund needed तो same ही almost, I want people to make money, मुझे यह फर्ग नहीं पड़ता, कि अभी आती हो एक लाख से एक लाख बनाना चाहता है, तो क्या चाहता है, वो आप अपने घर पे लेगे जाओ, बोलो मैं अभी उसके लिए नहीं बेठा हैं, वो भी हम कवर करेंगे, पर पहले आप बेसिक क्लियर करो, जब तक आप कम से कम लगातार, छे महीना, आप स्टॉक मार्केट से पैसे नहीं बना रहें, आपको रिस्क की तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर आपका इनीशिली आते ही, आपका लॉसे होने शुरू हो गए, आपके बड़े स्टॉप लॉसे हो गया, आपका कैपिटल खतम हो गया, तो आप जिन्दी की पर स्टॉक मार्केट को खाली देने वाले हो, और उसके अंदर ना सिफ मार्केट नहीं आती है, उसके अंदर मार्केट के सारे लोग आ जाते हैं, आप और मैं भी अगर हम कुछ अच्छा समझा रहे तो लगेगा लोगों को नहीं आ रही है, तो स्टॉक मार्केट तो ही ऐसी चीज यार ये तो लोगों को बर्बाद कर देती है, इसमें तो सिफ जुआ चल रहा है, I have seen people like that, तो people do not understand की basically हो क्या रहा है, उनके साथ क्या हो रहा है, तो स्टार्टिंग में अगर लोग ऐसे सेटप्स यूज करेंगे जिसमें उनकी probability of profit बहुत जाद है, इट डिजन्ट मैटर उसने कितना पैसा कमाया, उसने एक लाख रुपे लगा के पाचेजार रुपे कमाया, मैं कहता हूँ, तुने भाई कमाया ना, उससे जो confidence आएगा ना, छे महीने तक तुम लगातार कमा रहे हो, कभी loss हो रहा है, तो उसे manage कर रहे हो, सीख रहे हो, adjustments कर रहे हो, जो तुम ये सब सीखना शुरू कर दोगे, इसके बाद तुमें समझाएगा, तुम किस instrument में trade कर रहे हो, because options, जितने lucrative लगते हैं, you already know कि ये उतनी volatile है, पैसा आता भी उतनी speeds है, और जाता भी उतनी speeds है, और आपकी psychology बहुत सदा effect होती है, क्यों, जब आप intraday में options को trade कर रहे होते हैं, every second your mind is taking a decision, but आप जब sell करके बैड़े जाते हो, तो आपको पता है भाई, ये गोड़ा जितनी दूर भागले, मुझा पता कहां से reverse होना है, so you know a range, जब तक कुछ, बिल्कुली different नहीं होता, तक कुछ नहीं होना, ठीक है, इसके अंदर हम ROI भी बढ़ाने वाले हैं, लेकिन इसमें आपने बहुत अच्छी बात बोली, fear of pain हमारे दिमाग में इतना ज्यादा हो जाता है, कि हम काम करना ही बंद कर देते हैं, बिल्कुल छोड़ देंगे लो, अगर यहां पर एक socket लगा है, उसे current आ रहा है, पहली वार डर्ध होगा, दूसरी वार डर्ध होगा, तीसी वार और दर्ध होगा, तो हमारी हमत ही खतम हो जाएगी, हम उसको touch करें, या मार्केट में कोई काम करें, तो fear of pain, आदमी की हमत तोड़ देता है, और हमती मार्केट में प्रसा कमाती है, मेरे कॉर्डिंग तो, आपको बस टिकना एक्रीज पे, देखो यार, मैं यह नहीं करा, सिर्फ यही करना है, नू, यूशुड लो एवरी स्ट्राटजी, किस मार्केट में, कब क्या चीज यूज होनी है, यही तो सीखना है, आपको रोई शर्मा की तना क्रिकेट खेलना है, हर बोल पर भो भी छक्का नहीं मारता, वो मार सकता है, बट मारता नहीं है, क्योंकि उसे विकट बचा के रखना है, विकट बचेगा तो सेंचुरी भी मारेंगे, वरना पता लगा एक बॉल पर चक्का मारा, दूसरे में मारा और आउट हो गए, तो 12 रन बढ़ी हैं, 100 रन बढ़ी हैं, हमें लंबा जाना है, हमें बस आपको बस एक चीज़ समझने है, मुझे मार्केट से आउट नहीं होना है, यह मार्केट मुझे बाहर निकाल के ना फैक दे, और मार्केट चाहती है, जाधातर रिटेलर से पैसा लेना, और वो कौन चाहता है, अभी आप समझोगे, चलो, अब हमने क्या किया है, हमारा यहाँ पर 0.74 आजा था, एक लाग रुपे लगा के, अब यहाँ पर धियान से समझोगे, मैक्स लास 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 क्या हो सकता है, एक तो मितनी दूर का बेच रहा है, फिर बैप कैसे लास हो सकता है, क्योंकि किसी को पता थोड़ी है, मार्केट कितनी ओपर जा सकती है, पागल होगी market जायती जा रही है तो वह 18,400 से अगर वह 500 चली गई तो आपको बहुत अच्छा नुकसान भी हो सकता है similarly हमारी range खेर काफी बड़ी है तो आप देखोगे आपकी profitable range बहुत बड़ी है पर फिर भी आप अगर देखेंगे अगर वह बहुत जादा टूट गई मालो यहां से market एकदम से कुछ हो गया market में और वह 16,000 पर चली गई तो आपको बहुत नुकसान हो सकता है तो वह नुकसान को हमें protect करना है और उसके लिए आजाती हैं जिए हैंग देती है और इसे सिर्फ नया आदमी समझने के लिए हिच के चाता है क्योंकि यह complicated लगती है बट है नहीं यह complicated लगती है बट है नहीं मैं आपको इसी का अंसर दोंगा सो अब अगर आप देखें तो आपका fund requirement यहां पर देखोगे आप चार लेक्स आ गए आपके यहां पर आप देखोगे आप चार अलग लग ट्रेड लेने वाले हो बड़ आपकी fund requirement एक लाग से सीथा 46,000 रह गई है मैक्स लॉस जहां पर unlimited था अब 17 प्रसेंट करेंगे पर अभी हम चेंज करेंगे अभी हमें बेचना कहता पूट साइट पे 17,600 बेचना था अभी हम बना रहे हैं इसे खुदी बना लेंगे हम तो यह यह आपको by default देता है और by default यहां पर आपको probability of profit और सब कुछ देखता ह है अब हम उससे माल लिजे बेसिकली आपको डिल्टा को न्यूट्र लखना पड़ता बट फिर भी मैं आपको एक सिंपल से साइट अप देता हूं आप इसे चेंज कर सकते हो ऑगे कि अगर आप यहां पर अभी देखेंगे सो अब आप यहां पर समझिए हमारा max profit 0.81 परसेंट है मैंने सिर्फ 200 प्रेस जाके उपर खरीद लिया है उसका एक रीजन है भी मैं आपको इसका रीजन भी बताऊंगा अभी हमने 600 बेचा 400 बेचा मैं जैसे एक स्पारी चेंज कर लग गए तो यह आपका अब unlimited loss नहीं होने देगा so this concept is known as iron condor where you sell जो आप स्टैंगल बना रहे थे बस उसके कुछ strike price उपर जाके आप खरीद लेते हो अभी हमने एक journal view के लिए लोग confused नहीं तो 200 points उपर जाके खरीद लिया है फिलाल के लिए now you if you just change the expiry here now see the magic आपका loss 18% का आगया आपका profit 3.2% का आगया अभी हम यहां पे risk to reward ratio की बात just अभी नहीं कर रहे रिस्क और reward ratio कई लोगों के सबसे match नहीं करता से आनंत कहते हैं कि मैं तो उन strategies में काम करता हूं जा पर इस चलो तीन गों ना हो reward एक गुरा भी हो इससे जादा नहीं क्योंकि credit है आपको credit strategies बना रहे हो आपको पैसे स्वाइटिंग में मिल रहा है probability of profit 78% है पर हम यह कर क्या रहे है आनंत यह can be a question मैं iron condor कर रहा हूं मेरा focus है सिर्फ इस हफ्टे का मैं इसी expiry तक की range निलाल के काम कर रहा हूं बट मैं expiry आगे जा रहा हूं मैं इस expiry को option नहीं बेच रहा क्योंकि इस expiry option तो पहली खतम हो चुका है if you just see so यहां पर यह 38 rupees का है बट एक expiry अभी जो current expiry आप 11 रुपे का है तो यह पहले ही खतम हो चुका है सो मेरे दिमाग में क्या चल रहा है मैं आपको यह बताता हूं मेरे दिमाग में चल रहा है कि भीया मैं यह 3.2 परसेंट भी नहीं लेना चाहता है एक्जामबल के लिए मेरी जो quantity होती है मैं एक जर्नल quantity बता रहा हूं ठीक है तो इससे मैं minimum quantity जिसमें मैं ट्रेड करता हूं यहां पर मुझे दिख रहा है चलो मेरा fund requirement 1.7 crores का है मुझे पता है साढ़े 5 लाग रुपे आने है बट मैं साढ़े 5 लाग के लिए ट्रेड नहीं कर रहा हूं क्योंकि मुझे पता है इसी expiry के अंदर अगली expiry को option जो है वह 50% से ज़दा टूटी जाए अगर वह रेंज में भी रहा तो सो इफ जस्ट आइगो 1 expiry forward this premium will erode वह तो 0 होना यह 0 नहीं होगा बट यह भी 50% से ज़दा मेल्ट हो जाएगा तो मैं क्या चाह रहा हूं यार मुझे 3.2 चोड़ो मुझे 1.6% ही मिल जाए क्योंकि इस expiry पे तो मुझे 1.6% भी नहीं मिल रहा है यू जसी इस expiry पे तो हमें 0.8% मिल रहा है बड़ मैं इस से डबल ले रहा हूं उसी रेंज के अंदर काम करके बड़ के ओके ओके गौट यह पॉइंट अब मैं समझा अब मैं समझा बतलब आप काम वह एक हफते के लिए करना चाहते हो जो आपका पहले इनिशल माइनसेट था पर एक हफते में मुझे पर हफते अगर एक परसेंट बच रहा है तो बहुत बड़ा पैसा बच रहा है इक बापी से समझेगा मैं बीच में तो अटक गया था कि करना क्या चाह रहा है पर बहुत इंट्रेस्टिंग काम हुआ है इन्होंने एक काम कर लिए इंट्रेस्टिंग याद तो यह अच्छा था यहां पर भी प्रोबाइबलिटी ऑफिट सेविंटी एट पसंट पदा है यह तो वह दृश्य मूवी होती ना दृश्य मूवी के एंड़ आप सोच रहती कि हाडने वाला यह हाडने वाला और एंड में ट्विस् और मज़ा गया हाँ मैं फिट हो गया तोड़ा समय कायरी क्या हो क्या रही होने क्या चाहरा है हाँ मज़ा तो अभी क्या है हम यहां पर वही मिर को पता है ने को तीन लाग रुपे का प्रॉफित आ गया 1.7 क्रोड के कापिटल पे तीन के बाद I will see क्या हो रहा है क्या विक अगए अगीजांबल तो मैं तो मैं ना फूर्फ फूरा प्रेमिमम खतम हो जाएगा ले वो प्रीमिमं खतम हो जाएगा और अगर मुझे उसे कंटेनी भी अपर आप कर सकते हो हां पर आपके अपर मोड जाएं गे मैं रोलॉवर करी दोंगा मैं जाद़तर तर टाइम डॉ हैं आपकी रेंज में आपने डेंज निकाल ली आपको विक्स पता है आपको अपसा बोर्ट रेस्ट नहीं हुआ तो मंडे को यह 70-80 पसंट रोड मिलेगा नौ बच के साड़े नौ के बीच में ऐसे प्रीमियम गिरेंगे ना इसके आउट अफ दम नीगे जो सेलर होगा उसको मज़ेंगे सर्फ और यह चीज आपको कंसिस्टेंटली पैसा बना के देगी अभी हम क्या समझ रहे थे हम एक आयरें कॉंडोर स्राटेजी समझ रहे थे स्ट्राइंगल में ही सिर्फ एक सेफटी लेते ही आप आयरें कॉंडोर बना देते हो ठीक है और उसके अंदर इंपोर्टेंट क्या है इंपोर्टेंट यह नहीं है कि मुझे 3 परसेंट मिल रहा है एंपोर्टेंट 78 परसेंट मला मेरी इंट्रिंसिक प्रोबैबिलिटी और विनिंग किसी चीज़ की 55 परसेंट से ज्यादा आ रही है कि अगर मैं बैट लूंगा तो मैं जीतूंगा यह मुझे मेरा सिस्टम बता रहा है मेरा सॉफ्टर बता रहा है और मेरी केलकुलेशन बता रही है कि अगर यह बैट तो पुश कर लेगा त जीतेगा तो अगर आपको किसी इस पर इतना यकीन आ रहा है तो आप उसे स्टार्टिंग में लीजिए और जब यह फेल होगा तो इसी के एड्जस्मेंट होते हैं और अगर फेल होता भी है तो क्या मेरा पूरा कैपिडल चला जाएगा यह 18 बचन मैक्स साइड है यार कि अपना पागलों की तरह मार्केट किसी डिरेक्शन में चली गई तो तो नुकसान होगा और 400 पॉइंट भी मार्केट के लिए बढ़ना इट इस नौट टूइजी 400 पॉइंट टूटने के बाद भी और टूटने इस नौट टूइजी है साल में एक दो बारी होना है और अगर ऐसा होगा तो हम क्या देखते रहेंगे मार्केट को हमके अपनी पोजिशन लेके देखते रहेंगे तो जब डिरेक्शन में जा रही होगी तो डिरेक्शन कैश more than enough हो जाता है हफते में एक बार strategy बनाई दिन में एकादवार धीक लिया जब भी time मिला और नहीं भी मिला तब भी आपको कोई tension नहीं होगा क्योंकि majority time आपको जो maximum loss से वो cap हो रखा है regular income because आपने net में selling कर रखी है अगर हम premium wise बात करें तो आपको मिलता रहेगा तो यह हो ग